हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को, और आज इस क्लास में 30 प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें। जो भी साथी क्लास में आ चुके हैं आप सभी एक बार शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। और इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें, आप सभी अपने रेगुलर मॉक टेस्ट करते रहें। मॉक टेस्ट आप सभी W W W dot triple C wifi dot com पर कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जिन बच्चों को ई बुक की आवश्यकता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 2400 प्लस प्रश्नों की ई बुक का लिंक दिया गया है, जहां से आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का सबसे पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है। यहाँ पर आपको बताना है इंटरनेट आधारित प्रशिक्षण, ऑनलाइन शिक्षा आदि सम्मिलित है। E banking, email, e learning, e commerce. अब चार ऑप्शन आपके सामने हैं, यहाँ पर सही जवाब सभी को करना है। इंटरनेट आधारित प्रशिक्षण, ऑनलाइन शिक्षा आदि सम्मिलित है, क्या होगा इसमें राइट आंसर? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ई लर्निंग। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, इंटरनेट आधारित प्रशिक्षण, ऑनलाइन शिक्षा, ये सब आपका ई लर्निंग में शामिल है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, computer virus one half hard disk को अपना शिकार बना सकता है। Computer virus one half hard disk को अपना शिकार बना सकता है, क्या ये सही है? तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड में आप लोग बताएंगे, वर्ड में ग्राफिक्स को हेडर व फुटर में जोड़ सकते हैं। क्या आप हेडर एंड फुटर में ग्राफिक्स को जोड़ सकते हैं? मीन्स किसी इमेज को अगर आप जोड़ना चाहें, किसी इमेज को आप अगर हेडर या फुटर में लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं। क्या होगा इसका राइट आंसर? बिल्कुल सही है, आप यहाँ पर किसी भी ग्राफिक्स को भी जोड़ सकते हैं। ऑप्शन पहला करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फोर में आप लोग बताएंगे, निम्न में कौन सी एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? कौन सी एक आउटपुट डिवाइस नहीं है, बताइए। ऑप्शन देखिएगा, स्पीकर, मॉनिटर, माइक्रोफोन या नन ऑफ द अबव। इसमें से आउटपुट डिवाइस कौन सी नहीं है? तो स्पीकर और मॉनिटर दोनों आउटपुट डिवाइस हैं, बट माइक्रोफोन आपका इनपुट डिवाइस में आता है, ना कि आउटपुट डिवाइस। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब होगा।
आपको बताना है L I L O means लिलो कहा जाता है या लिलो का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। LILO is called list leader, logical loader, Linux loader या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका फुल फॉर्म आपको बताना है और ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आपको ध्यान रखना है एल I L O का मीन्स क्या होता है, तो इसका मतलब होता है लिनक्स लोडर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा लिनक्स लोडर। ब्राउजर पर चल रहे टैब को बंद करने के लिए कंट्रोल डब्ल्यू एक शॉर्टकट की है, यानी कि ब्राउजर पर आप जिस टैब में काम कर रहे हैं उसको अगर बंद करना पड़े तो आप कंट्रोल डब्ल्यू से उसे बंद कर सकते हैं। तो बिल्कुल आप कंट्रोल डब्ल्यू से बंद कर सकते हैं। और अगर आपको ब्राउज़र में एक नई टैब की आवश्यकता है, नई टैब आप लेना चाहते हैं, तो कंट्रोल टी से आप नई टैब ले सकते हैं। और हमने सभी वेब ब्राउज़र की शॉर्टकट की आपको पढ़ाई है, ठीक है। सभी शॉर्टकट की जो भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछी जा सकती हैं वो सारी की सारी पढ़ाई हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा या आपको हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाना है, वहाँ पर हम लिंक भेज देंगे, उस वीडियो को आप देख लेना जहाँ पर सभी शॉर्टकट की पढ़ाई गई है। जैसे डाउनलोड की शॉर्टकट की क्या है, ठीक है, हिस्ट्री की शॉर्टकट की क्या है, ऐसे बहुत सारी शॉर्टकट की हैं जो आपको यहाँ वेब ब्राउजर में पढ़ाई गई हैं। तो उसका लिंक हम अपने टेलीग्राम पर शेयर कर देंगे जहाँ से आप लोग देख सकते हैं। विभाजित होने वाले रो व कॉलम के अक्षर और नंबर कहलाते हैं। विभाजित होने वाले रो व कॉलम के अक्षर और नंबर क्या कहलाते हैं? Cell location, cell position, cell coordinator या सेल एड्रेस। देखो सवाल क्या कहता है, विभाजित होने वाले रो व कॉलम के अक्षर और नंबर क्या कहलाते हैं? तो कॉलम का जो अक्षर होता है और रो का जो नंबर होता है, इनके मिलने से क्या बनता है? सेल एड्रेस बनता है। जैसे कोई कॉलम बी है और रो फाइव है तो बी फाइव आपका एक सेल का पता हो जाएगा, एक सेल का एड्रेस हो जाएगा। तो सेल जो एड्रेस होता है वो कॉलम नंबर यानी कि कॉलम का लेटर और रो नंबर से बनता है। निम्न में से किसमें कंप्यूटर की पावर जाने के बाद डाटा नहीं बचेगा? बताओ, किसमें कंप्यूटर की पावर जाने के बाद डाटा नहीं बचेगा? रैम, रोम, पी रोम या ये सभी। अगर आप कंप्यूटर की पावर सप्लाई बंद कर देते हैं तो जो भी डेटा आपका रैम के अंदर होता है वो डिलीट हो जाता है। रैम का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रैम को वोलेटाइल मेमोरी भी कहा जाता है। ध्यान रखना है, रैम एक वोलेटाइल मेमोरी भी होता है, इसे वोलेटाइल भी बोला जाता है, और रोम आपका नॉन वोलेटाइल में आता है, ठीक है। तो रैम जो होता है ये अस्थायी मेमोरी है, इसमें डेटा टेम्परेरी स्टोर होता है, जैसे ही पावर बंद होती है डेटा भी आपका डिलीट हो जाता है। आईएसडीएन का पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म क्या है? आईएसडीएन का फुल फॉर्म आप सभी को बताना है। कौन सा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा बताइए। आईएसडीएन का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका B, integrated service digital network. IBM का पूरा नाम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन है, क्या ये सही है? आईबीएम का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। तो आपको सही जवाब करना है कमेंट बॉक्स में क्या होगा। तो बिल्कुल सही ऑप्शन पहला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आईबीएम का मतलब है international business machine. Question number 11 में आपको बताना है किस प्रकार के खाते में खाते से रकम निकालने पर कोई प्रतिबंध नहीं है। किस प्रकार के खाते से रकम निकालने पर कोई प्रतिबंध, कोई बाउंडेशन नहीं है। Saving account, current account, fixed deposit account या नन ऑफ these. सही जवाब होगा यहाँ पर करंट अकाउंट, ठीक है, चालू खाता जिसे कहते हैं। चालू खाते में आप कितनी बार भी पैसे जमा कर सकते हो और कितनी बार भी निकाल सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। केवाईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? केवाईसी का फुल फॉर्म आपको बताना है। केवाईसी का मतलब होता है नो योर कस्टमर, तो यहाँ पर हो जाएगा know your customer. How many digit in UPI pin? UPI pin में कितने डिजिट होते हैं बताओ। यूपीआई पिन में कितने डिजिट होते हैं?
यहाँ पर सही जवाब होगा आपका चार से छः। यूपीआई पिन में चार से छः डिजिट हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं और छः भी हो सकते हैं, मीन्स चार से लेकर छः डिजिट हो सकते हैं यूपीआई पिन में, ठीक है। यहाँ पर बताना है Libreoffice में संपूर्ण वर्कशीट को कैसे सेलेक्ट करते हैं। Libreoffice Calc की बात यहाँ पर की गई है। Libreoffice Calc में अगर आप संपूर्ण वर्कशीट को सिलेक्ट करना चाहें तो आप कैसे कर सकते हैं, बताइएगा। जैसे यहाँ पर आपके सामने Libreoffice Calc एक बार ओपन करके आपको दिखाते हैं कि आप कैसे यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, कौन सी शॉर्टकट की आपको इस्तेमाल करनी होती है और, और यहाँ से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। तो सवाल है कि आप पूरा वर्कशीट अगर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं। तो पहला तो आपके पास होगा कंट्रोल ए। कंट्रोल ए से भी आप पूरा वर्कशीट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा आप देख पा रहे हैं पूरा वर्कशीट हमारा सेलेक्ट हो चुका है। इसी प्रकार से कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस बार दबा करके भी आप अपना पूरा वर्कशीट सेलेक्ट कर सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस बार। तो यहाँ कंट्रोल ए तो कहीं दिया नहीं गया है, तो फिर आपका कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस बार ही करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। और अगर आप केवल कॉलम को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो कंट्रोल स्पेस बार प्रेस कर सकते हैं। केवल रो को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो शिफ्ट स्पेस बार आप प्रेस कर सकते हैं। जैसे मान लिया बी कॉलम आप यहाँ देख पा रहे होंगे, हमें बी कॉलम सेलेक्ट करना है, है ना। ये बी कॉलम हमारा है, इसको हमें सेलेक्ट करना है और ये बिल्कुल नीचे तक यानी कि लास्ट जो हमारा रो है वहां तक सिलेक्ट करना है। तो ऐसे करके अगर जाओगे नीचे तक तब तो बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि आपको पता है आपके जो Libreoffice Calc होता है इसमें रो जो आपकी होती हैं वो दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर होती हैं, तो बहुत टाइम लगेगा। तो यहाँ पर एक तरीका क्या हो सकता है, इसके शॉर्टकट की क्या हो सकती है, कंट्रोल दबा लो और स्पेस बार दबा दो। कंट्रोल स्पेस बार से अब आप देख रहे होगे सारा का सारा हमारा कॉलम सेलेक्ट हो चुका है, ठीक है। ये तो एक शॉर्टकट की हो गई। दूसरा, हम बी जो हमारा कॉलम है इस बी लेटर पर हम क्लिक कर देंगे, बस आपको यहाँ क्लिक कर देना है, पूरा आपका कॉलम सेलेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो दो तरीके आपको पता चले। सेम इसी प्रकार से अगर हमें रो सेलेक्ट करना है, लास्ट तक रो लेकर जाना है, जो हमारा कॉलम लेटर ए एम जे है वहां तक हमें रो को सिलेक्ट करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, एक तो आपके पास है शिफ्ट के साथ space bar, shift space bar आप दबा दो, सेलेक्ट हो जाएगा। दूसरा आप चाहें तो यहाँ रो नंबर पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। रो नंबर पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो पूरा रो हमारा सेलेक्ट हो जाता है। अगर आपको थोड़ा एक दो रो सेलेक्ट करनी है तब तो आप केवल ऐसे माउस से ड्रैग करके सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट सेल में कैसे जाएंगे। अगली सेल में अगर हमें मूव करना है तो आप कैसे जाएंगे, शिफ्ट प्रेस करके, टैब प्रेस करके, कंट्रोल प्रेस करके या एंटर प्रेस करके अगली सेल में आप कैसे जाएंगे।
तो आंसर क्या होगा? टैब को प्रेस करके टैब दबा देंगे, अगली आप सेल में आ जाएंगे। जैसे आपके पास यहाँ बहुत सारी सेल हैं, सेल का मतलब ये जो बॉक्स आप देख रहे हैं ना, ये सारे बॉक्स अलग अलग सेल हैं। अब मान लिया इस सेल पर आप हैं, यहाँ पर आपने कुछ लिखा, हमने यहाँ ट्रिपल सी टाइप किया, अगले सेल पर आप जाना चाहते हैं तो टैब बटन को आप प्रेस कर देंगे। जैसे टैब दबाएं आप आगे आ गए, अगले वाले आ, सेल पे आ गए। यहाँ पर कुछ आपको लिखना है, लिखेंगे, टैब दबाएंगे, आगे वाले सेल पे आ गए। तो अगली सेल पर जाने के लिए हमें टैब को प्रेस करना होता है। अगर हम शिफ्ट के साथ टैब प्रेस कर देंगे तो हम वापस आ जाएंगे, यानी कि जिस जगह पर अभी हम हैं, जिस सेल पर हम हैं, अगर हम शिफ्ट के साथ को टैब दबाएंगे तो हम पीछे आएंगे, वापस आएंगे। देखो शिफ्ट दबाया, टैब दबाया, वापस हुए, शिफ्ट दबाया, टैब दबाया, वापस हुए। केवल टैब से हम अगली सेल पर जाएंगे और प्रीवियस सेल पर जाने के लिए शिफ्ट टैब होगा। याद रखना है, प्रीवियस सेल के लिए शिफ्ट टैब होगा। इसी प्रकार से अगर हम एंटर दबाते हैं, एंटर दबाने से हम नीचे वाली सेल पर आते हैं, एक सेल डाउन हम आते हैं एंटर प्रेस करने से। और अगर शिफ्ट के साथ एंटर दबाते हैं तो आप ऊपर की तरफ जाते हैं। तो शिफ्ट एंटर से आप जहां पर हैं उससे ऊपर की तरफ मूव करते हैं, एंटर से नीचे की तरफ मूव करते हैं, टैब से नेक्स्ट सेल पर जाते हैं और शिफ्ट टैब से आप प्रीवियस सेल पर जाते हैं। तो ये शॉर्टकट की भी आपको याद रखनी है। अब बताना है आरटीजीएस किस वर्ष लॉन्च किया गया था। आरटीजीएस कब लॉन्च किया गया था, जल्दी से जवाब करना है। बताइए। आरटीजीएस का मतलब होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट और इसे 2004 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, 26 मार्च 2004 आपको याद रखना है, 26 मार्च 2004 को इसे लॉन्च किया गया था। आपको बताना है ट्विटर पर लिखित कार्य को क्या कहते हैं, पेज, लेसन, पोस्ट या कंटेंट। ट्विटर पर आप कुछ लिख करके भेज देते हैं तो लिखित कार्य को क्या बोलते हैं, या जो लिखित कार्य आपने किया है उसे हम क्या बोलेंगे, पोस्ट बोलते हैं, है ना। हमने पोस्ट वहां पर कर दिया, कोई पोस्ट हमने लिख दिया तो आप उसे पोस्ट का नाम देते हैं। What is retweet? Retweet क्या होता है? रिट्वीट क्या होता है? तो किसी के ट्वीट को शेयर करना ही रिट्वीट कहलाता है, ऑप्शन नंबर बी। मान लिया किसी ने ट्वीट किया और आपने भी उसी के ट्वीट को अपने ट्विटर हैंडल से उसको शेयर कर दिया तो क्या होगा, ये रिट्वीट माना जाएगा। ठीक है, यानी कि आप अगर किसी के ट्वीट को शेयर करते हैं तो इसी को कहते हैं रिट्वीट करना। What is spamming? Spamming क्या है? स्पैमिंग क्या है?
अनसोलिसिटेड मेल है, ड्राफ्ट मेल है, सेंट सेंट मेल है या नन ऑफ these है। तो स्पैमिंग का मतलब है अनसोलिसिटेड मेल, अवांछित मेल, ठीक है, इन्हें अवांछित मेल भी कहते हैं। ये अनसोलिसिटेड मेल होती हैं जो कि स्पैम आप बोल सकते हैं, स्पैम मेल। और अधिकांश आपने देखा होगा आपके मेल बॉक्स में स्पैम फोल्डर में ये सारे मेल चले जाते हैं। आपको बताना है किसी को भेजा गया मेल सेंट बॉक्स में जाता है, किसी को भेजा गया मेल सेंट बॉक्स में जाता है, ट्रू या फॉल्स। अब थोड़ा समझना है इसको दो तरह से, बहुत सारे बच्चे समझ लेते हैं कि किसी को भेजा गया मेल सेंट बॉक्स में जाता है। अगर अपनी डिवाइस में आप देखेंगे तो अगर किसी को आपने मेल भेजा वो कहाँ जाएगा, सेंट बॉक्स में जाएगा, इसका जवाब ट्रू हो जाएगा और यही यहाँ पर पूछा जा रहा है। बट किसी को भेजा गया मेल जिसको भेजा है उसके मोबाइल में अगर आप चेक करेंगे, उसके लैपटॉप में अगर आप चेक करेंगे तो वो तो इनबॉक्स में जाएगा, तो उसे कहते हैं प्राप्त किया गया मेल, है ना। जो मेल हमें रिसीव होता है वो कहाँ आता है, वो इनबॉक्स में आता है। जो मेल हम भेजते हैं वो सेंट बॉक्स में जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा पहला। आपको बताना है I M E I कितने अंक का होता है, कितने डिजिट का होता है। I M E I कितने डिजिट का होता है, मीन्स I M E I में कितने अंक होते हैं। I M E I number होता है, अगर आपने अपने मोबाइल फ़ोन में एक सिम डाल रखा है, यानी कि एक सिम स्लॉट है, तो आपके मोबाइल फ़ोन में एक I M E I number होगा। दो सिम स्लॉट हैं तो दो I M E I number होंगे। तो ये I M E I जो नंबर होता है ये कितने डिजिट का होता है, ऑप्शन नंबर डी, ये पंद्रह अंकों का होता है, ठीक है, पंद्रह डिजिट का होता है। और इसको चेक करने के लिए, जानने के लिए कि आपका डिवाइस का I M E I number क्या है, तो क्या डायल करना पड़ता है बताइएगा, star hash zero six hash जैसे ही टाइप करते हैं तो इससे आप अपने डिवाइस का I M E I number जान सकते हैं। आपको बताना है एफ डी एम का पूरा नाम क्या होता है। एफ डी एम का फुल फॉर्म सभी बच्चे बताएंगे, कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइएगा क्या होता है। और जिन बच्चों ने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया है, आप सभी को लाइक और शेयर करना है। और जो साथी चैनल पर फर्स्ट टाइम है, आप सभी को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को दबा लेना है ताकि नोटिफिकेशन भी आप लोगों को मिलते रहे। यहाँ पर हो जाएगा option B, frequency division multiplexing. F D M का मतलब होता है, फुल फॉर्म होता है। Libreoffice में मेल मर्ज करने के लिए कितने चरण हैं, मेल मर्ज के कितने चरण हैं Libreoffice में? आंसर होगा फाइव चरण है, पांच चरण हैं। और कई बार पूछते हैं कि मेल मर्ज कमांड किस मेनू में मिलती है, तो Libreoffice में आप, Libreoffice Writer में आप जाएंगे, टूल्स मेनू में आपको जाना है, टूल्स मेनू में मेल मर्ज कमांड आपको मिलेगी। यूनिक्स के निर्माता हैं, यानी कि यूनिक्स के फाउंडर कौन हैं, आपको ये बताना है। यूनिक्स के फाउंडर हैं कौन, जल्दी से बताइएगा।
Option number B, Ken Thompson. ये यूनिक्स के निर्माता हैं केन थॉम्सन, आप सभी को ध्यान रखना है, ठीक है। अगर लिनक्स की बात करें तो लिनक्स के फाउंडर कौन है? लिनस टॉरवाल्ड्स। यूनिक्स के कौन है? केन थॉम्सन, याद रखना है दोनों के। कंप्यूटर में सिस्टम सॉफ्टवेयर का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? कंपाइलर है, इंटरप्रेटर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है या पैकेज? अब देखिए चार ऑप्शन आपके सामने है, इसमें एक करेक्ट जवाब है, तो वो आपको बताना है कंप्यूटर सिस्टम में सॉफ्टवेयर का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट कौन सा होता है। तो आंसर होगा ऑपरेटिंग सिस्टम। कंप्यूटर में सिस्टम सॉफ्टवेयर का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। निम्न में से वह कौन सा प्रोग्राम है जो हमारे कंप्यूटर में हमारी इच्छा के बिना लोड हो जाता है? ठीक है, ऐसा कौन सा प्रोग्राम है जो आपकी इच्छा के बिना आपके कंप्यूटर में स्वतः लोड हो जाता है? तो उसे आप कहेंगे virus. Option number D. Dot ODS extension का प्रयोग डैश फाइलों के लिए किया जाता है। डॉट ओडीएस एक्सटेंशन का इस्तेमाल आप किस प्रकार की फाइलों में करते हैं? Notepad, Calc, Writer, Word. तो यहाँ पर हो जाएगा कैल्क। Libreoffice Calc में जो एक्सटेंशन होता है वो डॉट ओडीएस ही होता है। ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रेडशीट इसका पूरा नाम होता है, तो पूरा नाम भी आपको ध्यान रखना है। रेडियो वेव ट्रांसमिशन एक वायरलेस ट्रांसमिशन का प्रकार है। रेडियो वेव ट्रांसमिशन एक वायरलेस ट्रांसमिशन का प्रकार है। ट्रू फॉल्स में जवाब करना है, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन यहाँ पर पहला आपका करेक्ट हो जाएगा। आपको बताना है VoIP का पूरा नाम क्या होता है, ठीक है। VoIP का फुल फॉर्म सभी बच्चे बताएंगे क्या होता है। Triple C advance mock test series आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पर बहुत सारे क्लास हमने दिए हैं, बहुत ही डिटेल में सब कुछ पढ़ाया गया है, हर एक चीज़ वहाँ पर आपको समझाई गई है। तो अगर आपने वो देखा है तो आपको काफ़ी बेनिफिट होगा, अगर नहीं देखा है तो उसको देख लेना, अच्छे से समझ लेना, उसके बाद अगर आप एग्जाम देते हैं तो वहाँ से बहुत कुछ आपको बेनिफिट मिलने वाला है। यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए। ऑप्शन पहला वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, ठीक है, वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल है VoIP का पूरा नाम, ये सभी को पता होना चाहिए। Impress में लास्ट एडिटेड स्लाइड पर जाने के लिए किस कमांड का इस्तेमाल करते हैं बताइएगा। Impress में लास्ट एडिटेड स्लाइड पर अगर आप जाना चाहते हैं तो किस कमांड का इस्तेमाल करेंगे?
आंसर होगा alt shift F five, option number C. Alt shift और एफ फाइव का इस्तेमाल करते हैं। जब आप Libreoffice Impress में आते हैं, यहाँ स्लाइड पर आप जाएंगे और आपको जाना है लास्ट एडिटेड स्लाइड, तो आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखेगा लास्ट एडिटेड स्लाइड का, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे, और इसकी शॉर्टकट की होती है अल्ट शिफ्ट और एफ फाइव। तो ध्यान रखना है ये स्लाइड मेनू में कमांड आपको मिलेगी। किस मेनू में? स्लाइड मेनू में। स्लाइड मेनू में ही आपको न्यू स्लाइड की कमांड मिलती है, डुप्लीकेट स्लाइड की कमांड मिलती है, सेट बैकग्राउंड इमेज आप यहाँ से कर सकते हैं, स्लाइड प्रॉपर्टी यहाँ से आपको देखने को मिलती है, मास्टर बैकग्राउंड है, ये सभी हाइड है, रीनेम स्लाइड है और jump to last edited slide है। ये सभी आपको यहीं पर यानी कि स्लाइड मेनू में ही देखने को मिलती हैं। स्लाइड ट्रांजिशन की कमांड यहाँ पर आपको मिलेगी। तो ये सारी कमांड आपको स्लाइड मेनू में ही देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो आज की क्लास बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ आप सभी को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी हो उसको लाइक करना, शेयर करना, और जिन बच्चों का एग्जाम होने वाला है आप सभी को हमारी तरफ से best of luck, all the best. I hope आप सभी का एग्जाम बहुत अच्छा होगा। जो भी प्रश्न आपको आपके एग्जाम में याद रहें आप हमें अवश्य भेजें ताकि उन प्रश्नों को हम अपनी क्लास में डिस्कस कर पाएँ। प्रश्न आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं nine four five double two double nine four three six पर, या फिर हमें मेल कर सकते हैं info dot triple C by first D at Gmail dot com पर, या आप चाहें तो हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी अपने प्रश्न भेज सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक आईडी है ट्रिपल सी बाई फर्स्ट डी। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे आपको अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, गुड नाइट।